अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल जी और आप देख रहे हैं फोटोशॉप प्रो, जहाँ पर आपको मिलता है everything for graphic designing every day. So दोस्तों, अभी जो है हम पैनल क्रिएट करने के जो है बिल्कुल नज़दीक हैं। बस आपने जो है हमारा साथ नहीं छोड़ना है और पहले की तरह हमारे साथ ही रहना है। जैसे आप ये पैनल जो है वो लेने के लिए मैसेज कर रहे हैं, प्लीज़ इसी तरह से पैनल सीखने के लिए भी मैसेज करें। सीखना कोई नहीं, मुझे नहीं लगता कि कोई सीखना चाह रहा है, सबको सिर्फ पैनल चाहिए। सो जिनको पैनल चाहिए वो तो कमेंट्स कर ही रहे हैं, जिनको ये क्रिएट करना है प्लीज़ वो भी कमेंट्स करा करिए, ठीक है। सो सबको मिलेगा और कैसे मिलेगा इंशाल्लाह हमारे जब ये हमारा पैनल पूरा ट्रेनिंग इसकी कंप्लीट होती है उसके बाद मैं अनाउंस करूँगा कि ये आपको कैसे मिलेगा। ओके, सो इस पे आज जो है क्लास थ्री देखते हैं कि इसके अंदर क्या बताया गया है और क्या कुछ आप सीख आप पैनल बनाना सीख जाएंगे। बहुत ज़्यादा, बहुत ही नज़दीक हैं आप। Thank you so much. So last पे अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी और वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा SHARE भी किया कीजिए। शेयरिंग आप बिल्कुल नहीं करते हो, सिर्फ आपका यही जो है वो माइंड है कि हमें कैसे ये पैनल मिल जाए। तो इतनी ज़्यादा मेहनत मैंने ये एक्शंस ये वो इस तरह इसी वजह से बताया कि आपको पता तो चले यार कितनी मेहनत होती है। तो कितनी मेहनत हुई, प्लीज़ आप भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ SHARE तो करिया कीजिए। Thank you so much.
हम आ चुके हैं फिर से एक्शन में और अभी मैं ये बताने वाला हूँ कि हम जो है तीन फोटो के ऊपर तो हमने अप्लाई कर लिया, हम मतलब तीन फोटो पांच मतलब तीन फोटो तक हमने देख चुके थे। उसमें भी मैंने आपको थोड़ा बहुत बता दिया, मगर बाद मुझे ऐसा लगा कि यार क्या पता इससे लोगों को ज़्यादा जो है वो क्लियरली पता ना चले या वो क्लियरली काम ना कर सकें, ठीक है। बहुत बहुत ज़्यादा लोग होते हैं बिल्कुल लकीर के फ़कीर होते हैं, जैसा करें वैसा ही होता है। मैं आपकी नहीं बात करूँ, वैसे मैं बात करूँ कि ताकि आपको प्रॉब्लम्स ना हो। तो पहले हमने ये एक्शन बना लिया था जिसके जिससे जो है वो क्लिक करने से तीन फोटोज़ तक हमारी रिप्लेस हो रही थी। मतलब अभी मैं यहाँ से मतलब इसको डुप्लीकेट या डॉक्यूमेंट्स वो कॉपी वगैरह से प्ले नहीं करता हूँ, यहाँ से ओपन से प्ले करता हूँ, यहाँ से जो हमने पहले बना चुके थे। तो वो बोलता है आप जो है तीन फोटोज़ ओपन करिए, तो मैं ये तीन फोटोज़ ओपन कर लेता हूँ, ठीक, एंड ओपन पे क्लिक करेंगे, फोटो ओपन करेंगे। जैसे आपको नहीं, ये तो आपने पहले देख चुके हैं ना, मगर वैसे मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आप अभी मैं जो बताने वाला हूँ उससे आप मतलब जितने भी आपके फ़ोटोज़ हैं सारे आप कर सकते हैं, ठीक है। आ, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये ये हमारी तीन फ़ोटोज़ हो चुकी हैं, ठीक हो गया। सो इस तरह से simple and fantastic and amazing. अभी हमारे जो है वो देखें, अभी इसके अंदर पांच शीट है, तो हमें पांच शीट के लिए चाहिए, मतलब ये जो है मतलब ये फ्रेम्स है। अभी हम मैं आपको मतलब सौ फ्रेम्स भी है ना, तो उसके लिए भी मैं आपको एक्शन बना के अभी मैं बताने वाला हूँ, ठीक हो गया। सो आप मेरे साथ रहेंगे और एक्शन वाले पैलेट को मैं इस साइड पे कर लेता हूँ, इनको अभी हम सेट के कर लेते हैं और इसको अभी हम बिल्कुल सही से खुल के देखते हैं इसको, ठीक है। सो अभी आपने करना क्या है, ध्यान रख लेना आपने याद से कि मैंने अभी क्या किया, मैंने एक अभी फ्रेम, मैं ये अपने लिए मैं भी जो हम मतलब ये बना रहे हैं पूरा अपना क्या कहते हैं पैनल, तो उसके लिए ये मैंने सब ये मैंने बना लिया था। ये देखें अभी ये मैंने इतना बड़ा सारा एक ही एक्शन मैंने बना चुका हूँ। तो फिर जब मैं बना चुका तो मैंने सोचा कि यार क्या पता इसमें लोगों को कोई परेशानी हो या देर लगे उनको इस चीज़ को समझने में, तो इससे अच्छा है कि एक वीडियो बना लो। मतलब ये वीडियो वीडियो तो आपकी मर्जी का है ना, मतलब आप देखना चाहते हो तो आप देखो, नहीं तो आप स्किप कर लो। मतलब आपको ये पहले से पता है तो आप स्किप कर दो, बात खत्म। मतलब जिनको जरूरत है तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ओके गुड। सो फर्स्ट में तो ये हमारा वही सिस्टम है कि वो वो जो है डुप्लीकेट करता है और वो कॉपी करता है, ठीक हो गया। ओके नेक्स्ट, उसके बाद आता है कि इसके अंदर तीन फ्रेम्स हैं। अभी हमने इस फ्रेम्स को हमने बढ़ाना है, मतलब 10 फ्रेम्स 20 फ्रेम तक लेके जाना, तो उसके लिए आपको एक फ्रेम्स वाला वो पैरा पैकेज पहले आपको क्रिएट करना होगा, जो मैंने आपको पहले बताया था, याद है? आ, मतलब ये जो हमने फ्रेम सेलेक्ट किए थी, तो उसके लिए मैंने इस बार क्या किया है, फर्स्ट में तो आप यहाँ से ये क्रिएट कर लो new new layer, layer layers layer layers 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 layers. अभी आपको जितने फ्रेम्स ही चाहिए, ठीक है, मतलब 10 चाहिए, मैं फिलहाल के लिए बल्कि 10 ही करूंगा, 10 बहुत हैं आपको समझाने के लिए मेरे ख्याल से, 4 3 पहले से हैं तो ये बन जाएगी 13, ठीक हो गया। अच्छा अभी आपने करना क्या है, यहाँ से ये फ्रेम मैंने लिखा है। अच्छा ये याद रखना, पिछली बार जो मैंने आपको जब एक्शन मैंने बनाना बताया था उससे मैंने फ्रेम के साथ ही सिर्फ दिया था, अभी मैंने स्पेस और 03 दिया है, वो इसलिए जो मेरा PSD क्रिएट किया गया है उसके अंदर मैंने फ्रेम 05 इस इस टाइप के मैंने दिया है, 05 03 02 इस इस टाइप का मैंने नाम दिया था, तो वही मैंने नाम अभी रिनेम कर लिया पहले से ऑफ मतलब रिकॉर्ड, ठीक है। सो वो आप जो भी एक्शन बना रहे उस हिसाब से नाम दे दीजिएगा, नाम खराब हुआ तो फिर सारा काम खराब होगा। ओके नेक्स्ट, अभी आपने कॉपी कहाँ से करना है, अभी आपको नेक्स्ट लेके जाना है तो आपको यहाँ से लेके जाना है नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स एंड नीचे ट्रांसफर, ये जो है ट्रांसफॉर्म, ठीक है। यहाँ से ये आपने बस कॉपी करना है, बस ये आपने ऑल्ट प्रेस करके, पहले नंबर तो आप यहाँ से डुप्लीकेट डुप्लीकेट कर सकते हो, वैसे आप ऑल्ट प्रेस करके इसको यहाँ से नीचे रख दो, ठीक है। फिर इसी को यहाँ से नीचे, फिर इसको यहाँ से नीचे, और ये भी आप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से हम सेलेक्ट करके अभी हम वो लस तक लेके जाएंगे जहां तक हमें चाहिए, ठीक है। जैसे कि अभी देखिएगा यहाँ से ये नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स आ गया यहाँ से, और हम इसको अभी ऑल्ट प्रेस करके नीचे रखेंगे ताकि जल्दी जल्दी से ज़्यादा ज़्यादा हो जाए। अभी देखें वो फ्री ट्रांसफॉर्म और फिर नेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे जाएगा, फिर ऐसे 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 फ्रेम्स बनते जा रही हैं। अभी आपको इसको फिर डुप्लीकेट करना है, ऑल्ट प्रेस करें, अभी देख लें हम यहाँ से फिर इसको सिलेक्ट कर रहे हैं और आल्ट प्रेस कर रहे हैं और ये इसका आल्ट प्रेस करके नीचे इसके डाल देते हैं। अभी ये बहुत लंबा मेरे ख्याल से बन चुका है। तो अभी इसके अंदर अभी ये ये तो सब वही बन गए हैं, मतलब कि ना सब सब के अंदर ही फ्रेम थ्री फ्रेम टू इस इस टाइप का लिखा हुआ है। तो अभी हमने इसको रीनेम कैसे करना है अपने हिसाब से, मतलब फ्रेम वन टू थ्री five six six seven seven. और इसके अलावा हम अलग अलग एक्शंस के कैसे कैसे देंगे। अभी अभी एक एक हमें हमें जो है किसी मतलब PSD के अंदर चार है, किसी के अंदर दस हैं, तो इस, इस टाइप का हमें कैसे बनाना है ऑटोमेटिक, तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट अब नहीं करेंगे फ्रेम थ्री तक तो हमारा रिकॉर्ड हो चुका था। अभी फ्रेम फोर के लिए आपको करना क्या है, फर्स्ट में तो आप रीनेम कर लें, मैंने जैसे कि आपको बोला था यहाँ पर पहले आप रीनेम सही से याद रख लें कि एफ जो है वो कैपिटल में है, फिर आर है ए एम ई स्पेस है, फिर फोर जीरो फोर इस टाइप का, ठीक है, इस टाइप का ये यहाँ पर लिखा गया है, फिर जीरो थ्री जीरो फोर, इसको मैं कॉपी करता हूँ जीरो फोर, अभी जीरो फाइव फ्रेम मतलब जो हमें चाहिए जीरो सिक्स एंड तेरह, अभी हमारी तेरह फ्रेम्स तक हमारा रेडी हो चुका है, ठीक है। अच्छा, अभी हमने इनको यहाँ से रिनेम कैसे करेंगे, अभी मतलब आप इनको ऐसे मतलब डाल के या इस तरह से आप रिनेम नहीं कर सकते हो, ठीक है, तो मतलब या डबल क्लिक करके भी रिनेम नहीं कर सकते। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर फ्रेम मतलब उसके ऊपर क्लिक करके फ्रेम थ्री है टू है जो भी आपने यहाँ पर दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से हम रिकॉर्ड मतलब अगेन री रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, मतलब बिगेन रिकॉर्ड लिखा हुआ, तो इस तरह से, ठीक है। तो आपने यहाँ पर क्लिक करना, तो अभी आप फोर पे क्लिक करेंगे, फ्रेम फोर, ऑटोमेटिकली वो फ्रेम फोर यहाँ पर आ चुकी, आपने स्टॉप कर देना है। फ्रेम थ्री को आपने यहाँ से रिमूव कर दिया, रिमूव कर दिया, अभी ऑटोमेटिकली वो वहाँ से फ्रेम फोर को पकड़ेगा, ठीक हो गया। अभी यहाँ से फिर हम इसके ऊपर आएंगे, इसके नीचे वाले पे रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, एफ फ्रेम फाइव ऑटोमेटिकली वो आ चुकी है यहाँ पर। उसके बाद आप यहाँ से इसको डिलीट कर दें, आपकी मर्जी चाहे तो ऐसा, आपकी मर्जी चाहे तो वो जैसे हमने मतलब पहले पहले किया था, मतलब एक ही जगह पे हमने सारे फ्रेम्स मतलब ना ये जो है लेयर हमने सेलेक्ट करके रख दी थी, बाद बाद में हमने उसको आल्ट प्रेस करके डुप्लीकेट कर रहे थे, मगर वो मुझे इसलिए अच्छा नहीं लगा कि हम क्या पता भूल ना जाए कि कोई जहाँ पर मतलब पेस्ट हुआ या नहीं हुआ, तो इस वजह से वो फिर मैं नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मैं साथ साथ ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ और साथ साथ ही पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको सही से याद रहे। तो देखें ये भी रिकॉर्ड, फिर सेवन क्लिक स्टॉप एंड थ्री वाले को डिलीट, ऑटोमेटिकली सेवन आ चुका है, ऑटोमेटिकली इस तरह से, ठीक हो गया। मैं ये साफ करके आपको फिर दिखाता हूँ, बिल्कुल ठीक हो गया। अभी हम ये तेरह वाली फ्रेम्स को हमने सेलेक्ट कर चुके हैं। अभी इसके नीचे भी बहुत ज़्यादा हैं तो वो हम डिलीट कर दें। अभी हमने डिलीट कहाँ तक कहाँ तक करना है, ये नेक्स्ट डॉक्यूमेंट से, ताकि इससे आगे वो ना जा सके। आप मर्जी चाहे तो वो सोलह फ्रेम सौ फ्रेम तक बनाना चाहते तो इस तरह से आप डुप्लीकेट करते जाएं और इस तरह से आप पहले ज़्यादा फ्रेम्स बना लें, रिकॉर्ड कर लें, मतलब उनके रीनेम, और फिर आप उनको रख लें, ठीक है। मैं इन फालतू को अभी डिलीट कर रहा हूँ, डिलीट कर दिया। अभी ये देख सकते हैं आप तेरह तक है और ये भी एक रह चुकी है, इसको भी हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं, ठीक हो गया। अभी हमारी ये हमारा रेडी हो चुका है, ये तेरह फ्रेम तक, ठीक हो गया।
ओके, अभी हम जब भी इस एक्शंस को पूरा प्ले करेंगे तो वो तेरह फ्रेम तक ही चलता जाएगा। तो अभी हमने इसको अपने हिसाब से रखना है कि दो फोटो वाली हमने पीएसडी ओपन की तो दो फोटो के लिए ही वो ओपन करे, दो फोटो ही वो यहाँ पर पेस्ट करे, तीन चार पाँच इस तरह से। जैसे कि मैंने dgphotoshop में वो जो मैंने पहले आपको एक्शन दिखाया उसके अंदर मैंने दिया होता। तो इसके लिए आपको फिर तेरह ही ये एक्स एस एक्शन बनाने पड़ेंगे। मगर ये मैंने जो अभी आपको मैटर बता दिया इससे आपको आसान हो जाएगा। आसान कैसे हो जाएगा, अभी मैं इसको रखता हूँ एक अलग फोल्डर के अंदर, ठीक है। मैं फोल्डर बनाता हूँ फ्रेम, मैं, मैं इस तरह से कुछ नाम देता हूँ, मुझे अभी नहीं आ रहा है। ओके, यहाँ से ये इसका है, मैं आल्ट प्रेस करके इसको यहाँ पर लेके आता हूँ, मतलब वो ये वहीं पर भी रहेगा हमारे बैकअप के तौर पे, और यहाँ पर भी आ चुका है, ठीक है। अभी इन सब के अंदर आ चुका है। अभी आपको क्या करना है, अभी यहाँ पर हम देते हैं, ठीक है, फ्रेम तेरह के नाम से, और यहाँ पर भी हम इसको पेस्ट कर देते हैं ताकि वो हमें पता चलता रहे। अभी हमने क्या करना, इसको, इस एक्शंस को हमने डुप्लीकेट डुप्लीकेट, अभी हम पूरा पूरा एक्शंस को ही डुप्लीकेट डुप्लीकेट कर रहे हैं। ये देखें डुप्लीकेट, अभी ये कितने हो चुके हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः। अभी ये छः एक्शन हो चुके हैं। अभी मैं आपको जो समझाने वाला हूँ आप याद रख लेना, मैं सात कर लेता हूँ इनको, ठीक है, बस इस तरह से, ठीक हो गया। ओके, अभी इसके अंदर जो है वो तेरह फ्रेम्स ही हैं। अभी मैं इस इसको नहीं छेड़ता हूँ, अभी इसके अंदर फिर तेरह फ्रेम्स हैं। हमें अभी इस इसके अंदर कितने चाहिए, ओके, अभी मैं इसको रीनेम कर देता हूँ, मतलब ये आता है आ, फ्रेम थ्री, फ्रेम थ्री के नाम से देता हूँ, और यहाँ पर दे देते हैं फ्रेम फोर, मतलब ये फ्रेम फोर तक ही वो रिप्लेस करे, ठीक है। इसके अंदर हम दे देते हैं फ्रेम फाइव सिक्स। बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है वैसे, है ना। मैंने जब बनाया था ना, मुझे पता है मैं कैसे बनाया था, और उस टाइम मैंने सेल किया था इसको, एक्शन मैंने सेल किया था, याद रहे आपको, ठीक है। तो आप दो फोटोज वाला भी, भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ से तीन फोटो वाला यहाँ से सिलेक्ट किया, तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक हो गया। ओके नेक्स्ट, अभी आपने यहाँ से मैं स्टार्ट करूँ तो अभी आपने क्या करना है, तीन फ्रेम्स तक, ये देखें तीन फ्रेम्स तक, और यहाँ पर आ जाता है ये फ्री, ये जहाँ पर जहाँ तक ये मतलब ट्रांसफॉर्म है यहाँ तक ये स्टॉप हो जाता है पूरा एक्शन। उसके बाद ये नेक्स्ट करना है तो फिर नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स, तो अपने नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स लेकर मैंने अभी ये नीचे तक इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक हो गया। अभी वो तीन फ्रेम तक ही जाके रुक जाएगा, ठीक है। अभी आपको समझ लग रहा है। अभी हम फोर फ्रेम तक देखेंगे, फोर फ्रेम यहाँ पर है और इसका लास्ट यहाँ पर आके खत्म होता है, उसके बाद यहाँ से न्यू शुरू हो जाता है। तो हमें न्यू शुरू नहीं करना, तो वहां तक हमने इसको कट करना, तो ये हम नीचे तक हम सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली जस्ट हमने अभी डिलीट करना है, ठीक है। अब मैंने एक बार आपको वो सारा कुछ करवा दिया, मतलब तेरह तेरह फ्रेम आपने एक बार ही वो जो है मतलब आपने सेलेक्ट कर लिया। अभी आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, जस्ट आपको ये जो डिलीट करना है जहाँ तक आपको चाहिए, बस सिंपल। अभी जहाँ तक ये देखें फ्री ट्रांसफॉर्म नेक्स्ट डॉक्यूमेंट से और नीचे तक, इसी तरह से आपने सारे मतलब जितने भी आपको चाहिए, मतलब सौ फ्रेम्स में, मतलब अनलिमिटेड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो सौ फ्रेम्स चाहिए तो इसी तरह से आप बनाते जाएं और उस तरह से करते जाएं। फ्रेम सिक्स ये आप नाम दे दें ताकि आपको याद रहे। देखें फ्रेम सिक्स और यहाँ से फ्री ट्रांसफॉर्म और यहाँ से नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। सो इसको हम नीचे से सिलेक्ट करते हैं नीचे तक और डिलीट। फिर आता है जी फ्रेम सेवन, फ्रेम सेवन में हम देखें तो आ, किधर गया फ्रेम सेवन, यहाँ पर, और ये आ रहा है नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स। नीचे तक हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ तक और ये डिलीट कर दिया, ठीक है। और ये फ्रेम एट, अभी हमें फ्रेम एट तक हम ये कर रहे हैं, ठीक है, फिलहाल के लिए। वैसे आप ज़्यादा करना चाहें तो आप कर सकते हैं। जस्ट मैंने, मुझे लगा कि यार प्रॉब्लम हो सकता है आपको, तो ये जब मैं आप चीज़ बता दूंगा तो आप जो है वो आपका माइंड ओपन हो जाएगा, जो न्यू क्रिएटर है, कि यार हम ये भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये जस्ट मैंने बताया। अभी हम क्या कर चुके हैं, एट फ्रेम के लिए हम बना चुके हैं, ठीक हो गया, यस। ये देख सकते हैं हमारा जो है वो तीन चार फ्रेम ये हमने बना चुके हैं। अभी आपने करना क्या है, मैं ये बोलता हूँ, बल्कि मैंने शुरू में थोड़ा सा गलती कर दिया, ये जो स्टॉप और डुप्लीकेट ये या कॉपी करना है, मैं इसको नहीं, मतलब ये जो है मतलब कि ना नहीं करता हूँ, क्योंकि वो बार बार अभी हमें बोलता रहेगा कॉपी करो कॉपी करो इस तरह से, तो वो आप डिलीट कर सकते हो, ठीक है। मगर चलो मैं अभी डिलीट नहीं करता हूँ, ठीक है। मतलब हाँ ये है कि आपको ये नहीं करना है तो आप यहाँ से रिमूव कर देना, ठीक है, यहाँ से स्टॉप और यहाँ से इस तक, इस तक ये आप, ये आप जो है डिलीट कर देना। वो आपको सीधा यही बोलेगा कि भाई ओपन थ्री फोर टू, आपको डुप्लीकेट या कॉपी वगैरह करेगा नहीं, या किसी को नहीं करना है तो। ओके गुड, ठीक हो गया। ओके सो अभी हम जो है इसका शॉर्टकट की बनाते हैं। मैं आठ फोटो का ही शॉर्टकट की बनाऊंगा और इसके ऊपर आपने यहाँ से क्लिक करके यहाँ से ऑप्शन में जाना है और यहाँ से एक्शन ऑप्शन में जाना है। यहाँ से इसका शॉर्टकट की क्या है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि हम कुछ भी दे सकते हैं, इसका एट है तो हम एफ एट दे देते हैं, ठीक हो गया, बिल्कुल सही है। एफ एट हम इसका शॉर्टकट की है। ओके हम अभी जो है फ्रेम सिक्स है तो इसके अंदर भी उसी तरह से हम स्टॉप मैसेज देंगे यहाँ पर, और इसको हम देख बोलते हैं कि ओपन द सिक्स फोटो, ठीक है। तो अभी हम छह फ्रेम वाली ओपन करते हैं। छह फ्रेम के ऊपर राइट क्लिक करते हैं, यहाँ से हम ऑप्शन में जाएंगे एक्शन ऑप्शंस, और यहाँ पर हम देंगे इसका शॉर्टकट की एफ सिक्स, और एफ सिक्स में से पहले कोई क्रिएटेड है तो हम शिफ्ट प्रेस करके जो है वो एफ सिक्स पे प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये एक्शन प्ले होगा, सिंपल। एंड अभी हम कोई पीएसडी ओपन कर लेते हैं यहाँ पर छह फोटोज वाली, ठीक है, दिस, और ये फ्रेम है छह फोटोज वाली, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है वो फ्रेम टू, फ्रेम थ्री, फ्रेम फोर, इस तरह से ये सब कुछ दिया गया। फ्रेम वन, फ्रेम थ्री दिए, फ्रेम टू, फ्रेम फाइव, फ्रेम सिक्स, ठीक है। सो जिसमें भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो तो वो आपने रिनेम कर लेना है, सिंपल बस। अभी हमने फुल स्क्रीन कर लेना है, फुल स्क्रीन कर लिया हमने और शिफ्ट एफ सिक्स इसका शॉर्टकट की था, सिंपल। और सेव your PSD बोल रहा है, yes good. So save your PSD आप कहाँ पर सेव करना चाहते हो, मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ, सेव एज, और बोल रहा है कि open your six photos, yes good. और अब जाते हैं मैं पिक्चर में, सॉरी पिक्चर में, यस, और छह फोटोज हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। और जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, नहीं इसको नहीं करते हैं, इसकी जैसी ये है बस। ये देखो ये इसकी ही है, छह फ्रेम ही, छह फोटोज ही इसी एक की हैं, तो बिल्कुल ये सही है। बस छह फोटोज हमने ओपन कर लिए, ऑटोमेटिकली वो अभी ओपन होगी। वाह अमेजिंग। अभी हमारा एक, एक फोटो किधर है, ये है। ऑटोमेटिकली हमें ये यहाँ पर चाहिए, ओके। सो अभी हमें कौन सा चाहिए, दो फोटोज, दो फोटो आ चुका है। और वाह कोई नहीं, रिसाइज कर सकते हैं, एंटर, तीन फोटो, चार फोटो, पांच फोटो एंड छह फोटो। तो यही काम हमारा पैनल करेगा, ठीक है। और पैनल आपके पास कैसे शो होगा, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा रिसाइज करता हूँ। पैनल आपके पास कैसे शो होगा, जैसे कि देखो विंडो एंड एक्सटेंशन है, मैंने एक पैनल छोटा सा भी बनाया है, ये फिल फ्रेम थ्री के नाम से, ठीक है। अभी मैंने छोटा सा बस बनाया, अभी बहुत कुछ आगे, ये, ये पैनल है हमारे पास। तो हम यहाँ पर ये हमारी तीन फ्रेम्स हैं, तो तीन फ्रेम्स के लिए वो अभी मैंने यहाँ पर फिल किया था। अभी जब हम खुद बनाएंगे आपके लिए, उस टाइम हम एक बिल्कुल फंटास्टिक सा बनाएंगे, ठीक है। सो और ये इस एक्शंस को अभी हम स्क्रिप्ट में तब्दील करेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखेगा। और बाकी आपको मेरे ख्याल से इसमें कोई मतलब पूछने वाली बात तो नहीं रह गई है इसमें, बाकी आपने ये सब कुछ देख लिया। अभी आप जो है इनको अलग-अलग सेव कर सकते हैं, मतलब इस तरह से सारे आप बना लीजिएगा फोल्डर्स, और बाकी इनको सबको एकदम कैसे स्क्रिप्ट में तब्दील करेंगे वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी इसके साथ मतलब आपको कुछ और एडिट करना है तो वो आप कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, देखते रहिए, डाउनलोड करते रहिए और सीखते रहिए everything for graphic designing every day.